हम लोगों को जो बॉलीवुड स्टार है उनकी लाइफ में बड़ा इंटरेस्ट रहता है, वो कब क्या कर रहे हैं, कब वो जिम में जा रहे हैं, कभी वो किसी अवार्ड फंक्शन में जा रहे हैं, क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, वो बड़ा इंटरेस्ट के साथ सुनते हैं क्या हो रहा है, क्या जानने की हम लोगों की एक इच्छा रहती है। उसी सब चीज़ों को कवर करते हुए एक वेब सीरीज़ बनी है जिसका नाम है the fame game. उसमें एक सक्सेसफुल एक्ट्रेस की कहानी है और वो कहानी में वो एक्ट्रेस इतनी डूबी हुई है कि वो खुद एक किरदार बन जाती है अपनी लाइफ का, एक अच्छी माँ बनने की कोशिश कर रही है, अच्छी वाइफ बनने की कोशिश कर रही है, अच्छी बेटी बनने की कोशिश कर रही है और वो सारे किरदारों को निभाते निभाते वो उसको लगता है कि शायद वो फंस चुकी है और उसको कुछ एक अलग किरदार निभाना पड़ेगा इन सब से बाहर आने के लिए, और उसी सब का ताना बाना है इस पूरी वेब सीरीज़ में। अगर मैं कहूँ ये इन शॉर्ट Madhuri Dixit शो है। उन्होंने पूरी कोशिश की इस शो को रन करने की, सुबह से लेकर आखिरी तक। जो धक धक गर्ल का उनको अवार्ड मिला हुआ है, लोग कहते हैं धक धक गर्ल हैं वो, तो उन्होंने उस शाम को बरकरार रखा पूरी वेब सीरीज़ में। आप उनको जब भी देखेंगे स्क्रीन पे तो आपको लगेगा कि हाँ, जो Madhuri Dixit हमने कुछ टाइम के पहले देखी थी, इसका एक टाइम पे बॉलीवुड में कब्जा हुआ करता था, वो आज भी इस वेब सीरीज़ में अपना जलवा बिखेर रही है और वो बहुत ही आप कह सकते हैं इस वेब सीरीज़ का विनिंग पॉइंट था। इसके अलावा अगर मैं सपोर्टिंग रोल या स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर और देखूं तो Manav Kaul अच्छी परफॉर्मेंस, वो भी एक अलग सुपरस्टार बने हुए हैं और उनकी भी परफॉर्मेंस मुझे दमदार लगती है। इसके अलावा Sanjay Kapoor का सपोर्टिंग रोल था, परफॉर्मेंस मुझे ठीक लगती है। और एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर और था पुलिस डिपार्टमेंट से, Rajshri Deshpande, उनकी परफॉर्मेंस भी मुझे ठीक लगती है। परफॉर्मेंस वाला डिपार्टमेंट इस वेब सीरीज़ का अच्छा था। अब बात करते हैं इसकी स्क्रिप्ट की और डायरेक्शन की। स्क्रिप्ट और डायरेक्शन दोनों ही Sri Rao ने लिखे थे और डायरेक्ट किया। और इस वेब सीरीज़ को जैसे लिखा गया, मैं जैसे बोला हूँ कि बॉलीवुड स्टार्स की डार्क साइड या आप कह सकते हैं इंटरनल मैस क्या है उनकी लाइफ का, वो दिखाने की कोशिश की गई है। दूसरी चीज़ ये कि इस वेब सीरीज़ में 8 एपिसोड हैं और ऐसा लगता है कि कई सब प्लॉट अंदर चलते हैं कई एपिसोड्स में और वो कहीं एंड नहीं होता, उनका कोई कंक्लूजन नहीं निकलता। जैसे कि मेकअप आर्टिस्ट का मर्डर हो जाता है, कोई उस पर बात नहीं करता बाद में। जैसे अकाउंट में कुछ फ्रॉड समझ में आता है लेकिन उसके बारे में फिर कोई बात नहीं होती है। इसी तरीके से जो पैसे गायब हो जाते हैं, पैसे नहीं होते हैं, वो पैसे कब गए, कहाँ गए, कैसे गए, उसका कोई जस्टिफिकेशन नहीं। मुझे लग रहा है कई चीज़ें थी जो सब प्लॉट में चलते चलते डायरेक्टर को या राइटर को ये याद ही नहीं रहा कि हमें उसके बारे में भी कुछ तो दिखाना है। वो सारी चीज़ें एकदम साइडलाइन हो जाती हैं। और जो एक प्रॉब्लम और थी इस वेब सीरीज़ के साथ, स्क्रीन प्ले बहुत वीक था, क्योंकि स्टोरी बार बार 6 महीने पहले, फिर 5 महीने पहले, 3 महीने पहले, ऐसे फ्लैशबैक में जा रही है और वो चीज़ें कभी कभी ऑडियंस को नहीं रिलेट हो रहा है। एकदम से देख रहा है कि Madhuri Dixit के साथ कुछ हो गया, फिर एकदम से देख रहा है Madhuri Dixit आ गई, अच्छा अच्छा ऐसा है कि शायद अब करंट की स्टोरी चल रही है। तो वो चीज़ मुझे लग रहा है ऑडियंस को बड़ा दिमाग लगाना पड़ रहा है कि यार अच्छा अभी तक क्या हो गया था पुरानी स्टोरी में और नई स्टोरी में अब क्या हो रहा है। मुझे लग रहा है कि ऑडियंस के दिमाग पे ज़्यादा जोर डलवाया है इस पूरी वेब सीरीज़ ने। बात करते हैं इसकी फाइनल वर्डिक्ट की, तो इस वेब सीरीज़ का डायरेक्शन और राइटिंग दोनों वीक लगी मुझे। जैसे मैंने बोला कि स्क्रीन प्ले में प्रॉब्लम थी और कुछ चीज़ें जो बिल्ड कर रहे थे बहुत आखिरी तक लेके नहीं गए, और वही चीज़ थोड़ी सी मुझे डायरेक्शन लगी कि आखिरी के लिए बहुत कुछ बचा के रखा, लेकिन क्लाइमेक्स पे जाके वो उतना सब कुछ दिखा नहीं पाए, उतना कुछ वो थ्रिलर जैसा क्रिएट कर रहे थे, लेकिन वो आखिरी में जाके उतना ऑडियंस को मज़ा नहीं आएगा। दूसरी चीज़ इसके अलावा परफॉर्मेंस थी, परफॉर्मेंस मुझे अच्छी लगती है, सबने बहुत उम्दा परफॉर्मेंस दी है, स्पेशली Madhuri Dixit की। अभी तक की अगर रिसेंट में जो उनके कमबैक के बाद की परफॉर्मेंस में देखा जाए तो ये बेहतरीन परफॉर्मेंस है। इसके अलावा म्यूज़िक था, उसमें कुछ गाने थे वो मुझे ठीक लगते हैं, एक वेब सीरीज़ के हिसाब से वो परफेक्ट है। अब बात करें अगर रेटिंग की तो मैं इसे देता हूँ 3 स्टार 5 में से। जल्दी आऊँगा अगला Cinemaa Review लेकर, तब तक के लिए सतर्क रहें, सुरक्षित रहें।